Hello students, welcome to CPS online classes. आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है आज की क्लास में। Student class eleventh class third chapter, class eleventh के थर्ड चैप्टर जो है प्लांट किंगडम पे हम लोग स्टडी कर रहे थे। तो हमने उसमें लास्ट क्लास में हमने देखा प्रो थैलोफाइटा के बारे में। आज हम लोग Brayophyta और pteridophyta ये दो दो, दो टॉपिक को कवर करने वाले हैं। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ, पेन ले लीजिए, कॉपी लीजिए, नोट्स बनाइए, अच्छे से रिवीजन करिए। कोई भी प्रॉब्लम हो आप ग्रुप में क्वेश्चन कर सकते हैं। तो Brayophyta पे बात करने वाले हैं हम लोग। Brayophyta क्या होता है भाई? Brayophyta ये थैलोफाइटा, इससे पहले हमने पढ़ा थैलोफाइटा से ये एडवांस प्लांट है Brayophyta. और इसमें क्या है, उसमें उसकी प्रॉपर्टी हमने देखा था कि उसमें सिंगल सेल वाले सेक्सुअल ऑर्गन्स होते थे, पर यहाँ पे ऐसा नहीं मिलेगा। यहाँ पे मल्टी सेलर सेक्स ऑर्गन्स मिलेंगे, जो भी मिलेंगे मल्टी सेलर मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए, ब्रायो थैलोफाइटा उसमें रूट लीफ स्टेमलेस थे, पर यहाँ पे थोड़ा सा एडवांस है। Brayophyta ऐसे नहीं है, इसमें जो पार्ट है वो थैलस के नहीं है, बल्कि एक डिफरेंशिएटेड पार्ट है जिसमें आपको एक लीफ, स्टेम और एक रूट जैसे स्ट्रक्चर दिखाई देती है, ठीक है। तो Brayophyta they are the non vascular. Non vascular मतलब इसमें एक कमी अभी भी है। नॉन वैस्कुलर मतलब there is no xylem phloem for the conduction. इनको मॉस कहा जाता है एंड लिवरवर्ट, दो चीज़ें। Brayophyta में मॉस और लिवरवर्ट आते हैं। जो मॉस है ये रियल Brayophyta है और एक लिवरवर्ट है, ठीक है। तो ये non vascular moss, liverwort that grow on moist and shady region. ये कहाँ ग्रो होते हैं? मॉस इनको इसलिए बोलते हैं क्योंकि मॉइस्ट प्लेसेस पे, नमी ह्यूमिड ह्यूमिडिटी वाले प्लेसेस पे ये उगा करते हैं, ठीक है। They are called amphibian of plant kingdom. ये प्लांट किंगडम का एम्फीबिया कहते हैं। क्यों कहते हैं एम्फीबिया? क्योंकि आप जानते हो एम्फीबियन कौन होते हैं? जैसे फ्रॉग, फ्रॉग क्या करते हैं, वो वाटर में भी रहते हैं, लैंड में रहते हैं। तो ये प्लांट की कुछ स्पीसीज वाटर में भी पाई जाती है, कुछ स्पीसीज इनकी लैंड में भी पाई जाती है, तो इसलिए इनको एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहते हैं। क्यों कहते हैं? यहाँ पे वजह दिया है कि प्लांट लाइव ऑन सॉइल, ये सॉइल पे रहते हैं, but depend on water for the sexual reproduction. लेकिन ये पानी इनके लिए बहुत ज़रूरी है, पानी नहीं रहेगा तो इनमें फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होगा। बराबर रहते लैंड पे ही है, मतलब वाटर और लैंड दोनों का रिलेशन है, सॉइल का रिलेशन है, इसलिए इसको एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहते हैं। चलिए Brayophyta की प्रॉपर्टी देख लेते हैं। Brayophyta की प्रॉपर्टी क्या है भाई? Live in damp and shady habitat. ये कहाँ रहते हैं? थोड़े जो दलदल जगह होते हैं, छायादार स्थान होते हैं, वहाँ पे रहते हैं। Found to grow during the rainy season and damp soil. जहाँ दलदल मिट्टी होती है, चट्टान होते हैं, जो दीवार होते हैं, तो वहाँ पे बारिश के सीजनों में ये क्या करते हैं, ऑटोमेटिक उगाते हैं। अच्छा, इनमें डोमिनेंट फेज, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन आपको रट लेना है क्या, कि डोमिनेंट फेज जो इनका होता है वो गैमेटोफाइट होता है, या फिर आप कहिए कि plant body is free living gametophyte. मतलब अगर आप कोई Brayophyta का एक कंप्लीट बॉडी देख रहे हैं तो वो उसकी गैमेटोफिटिक स्टेज है, मतलब उसकी बॉडी के हर एक सेल में हैप्लॉइड सेल हैं, एन सेल हैं। ये बड़ी बात है, आपको याद रखना है कि जैसे मान लीजिए हमने कोई ब्रायोफाइट देखा, suppose this one is any bryophyte, ये कोई ब्रायोफाइट है, तो डेफिनेटली इस समय जो भी मुझे ब्रायोफाइट की कंप्लीट बॉडी दिख रही है ये हैप्लॉइड स्टेज में है, ठीक है, ये हैप्लॉइड बॉडी है, ठीक है, ये चीज़ समझना है आपको। तो इसलिए इसमें डोमिनेंट मतलब हैप्लॉइड बॉडी, मतलब इसका अगर लाइफ साइकिल बनाना हुआ तो इस तरीके से लाइफ साइकिल बन जाएगा टू एन, मतलब गैमेटोफिटिक स्टेज है, इसका एन डोमिनेंट है, एन, एन वाले स्टेज, मतलब अगर एक प्लांट की लाइफ बनना शुरू हुई और डेवलपमेंट करते करते ग्रोथ करते करते यहाँ पे आने के बाद दूसरा वो ब्रायोफाइट बनाएगा, तो दूसरा ब्रायोफाइट बनाने से पहले इसकी ये इतनी बड़ी जो जर्नी है, इसका जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, इसका जो भी स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ब्रायोफाइट का, वो हैप्लॉइड स्टेज में ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Roots are absent but contain, इसमें रूट तो नहीं होता पर रूट जैसा एक स्ट्रक्चर है राइजॉइड, वहीं से वाटर मिनरल एब्जॉर्प्शन कर लेते हैं, ठीक है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इनमें होते हैं, लेकिन वो फ्रेगमेंटेशन के जरिए होता है, ट्यूबर के जरिए होता है, जेमा के जरिए होता है, बर्ड के जरिए होता है, ठीक है। तो इसमें फ्रेगमेंटेशन आप पढ़ चुके हो Class 11th में, फ्रेगमेंट्स क्या होते हैं, ट्यूबर जैसे, अ, ट्यूबर लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं, जेमा एक, अभी आगे हम जेमा पे स्टडी कर रहे हैं, एक ग्रीन एसेक्सुअल बर्ड बनते हैं प्लांट के अंदर, एक स्पेशलाइज स्ट्रक्चर बनते हैं, that is what the gemma. इस तरीके से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। लेकिन इनमें अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर, भी करते हैं तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए जो सेक्स ऑर्गन्स इनमें पाए जाते हैं उनमें मेल वाले को एंथ्रीडिया, फीमेल वाले को आर्किगोनिया कहते हैं। तो लेकिन ये जो एंथ्रीडिया आर्किगोनिया ये मल्टी सेलुलर होते हैं, वो थैलोफाइटा जैसे यूनिसेलुलर नहीं होते। और जैकेट मतलब होती है इनकी बॉडी कवर्ड होती है, जैकेट से कवर्ड होती है और मल्टी सेलुलर होते हैं। इसमें male sex organs antheridia, female sex organs archegonia होती है। जो मेल सेक्स ऑर्गन्स जो है हमारे एंथ्रीडिया, इसमें बाई फ्लैजिलेटेड एंथ्रोजॉइड, मतलब एंथ्रोजॉइड इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो दो फ्लैजेला वाले एंथ्रोजॉइड मिलते हैं, यही इनके मेल गैमेट हैं, यही इनके मेल गैमेट हैं। लेकिन जो आर्किगोनिया होती है वो फ्लास्क शेप होता है, वो कैसे होता है, फ्लास्क। फ्लास्क मतलब आपने देखा होगा फ्लास्क लैब में इस तरीके का फ्लास्क देखा होगा, तो फ्लास्क शेप होते हैं, ठीक है। और ये सिंगल एग प्रोड्यूस करते हैं, ये क्या प्रोड्यूस करते हैं, सिंगल एग, ठीक है। तो ये गैमेटोफिटिक स्टेज में ये बात मत भूलना कि और इनके sexual organs multicellular jacket layer होते हैं, मेल एंथ्रीडिया आर्की फीमेल आर्किगोनिया होती है रेस्पेक्टिवली, ठीक है। Sporophyte is depend on gametophyte for nourishment. जो स्पोरोफिटिक स्टेज है यानी जो टू एन है, ठीक है, स्पोरोफिटिक मतलब टू एन और गैमेटोफिटिक मतलब एन, तो एन ही तो ज़्यादा होता है उसकी पूरी लाइफ में। तो स्पोरोफिटिक स्टेज ये गैमेटोफिटिक स्टेज पे डिपेंड होती है फॉर नरिशमेंट, मतलब जब ये स्पोरोफिटिक स्टेज में इसकी बॉडी जाती है तो उसको, उसको नरिशमेंट करने के लिए गैमेटोफिटिक है, गैमेटोफिटिक उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, यानी गैमेटोफिटिक पे डिपेंड है स्पोरोफिटिक, ठीक है। Brayophyta को बेसिकली हम लोग दो तरीके के Brayophyta पढ़ते हैं। एक Brayophyta जिसको हम लोग लीवर वर्ट कहते हैं, क्या कहते हैं, लीवर वर्ट कहते हैं, या इसको हिपैटिकोप्सिडा कहते हैं। हिपैटिक का मतलब होता है लीवर, ठीक है। अच्छा, इसको लीवर वर्ट क्यों कहते हैं? इसको, इसका जो शेप है वो समथिंग लाइक अ लीवर, तो आपने लीवर तो देखा ही होगा, ये लीवर होता है, ये गाल ब्लैडर, तो वो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर इनका दिखाई देता है, इसलिए इनको लीवर वर्ट कहते हैं, ठीक है, या हिपैटिकोप्सिडा कहते हैं ये वाले Brayophyta, ठीक है। तो इनमें और जो दूसरे वाले Brayophyta उनका नाम है मॉस या ब्रायोप्सीडा कहते हैं, जो ट्रू Brayophyta हैं, उनमें थोड़ा सा अंतर होता है, उसको आप देखते रहिएगा। क्या होता है कि इनकी जो प्लांट बॉडी है, इनकी जो प्लांट बॉडी है लीवर वर्ट की, वो थैलाइड होती है, मतलब इनकी क्वालिटी जो थैलोफाइटा वाले की क्वालिटियों से मिलती है, ठीक है। मतलब अगर मैं कहूँ कि इधर थैलोफाइटा रखा हो और इधर Brayophyta में एक मेंबर लीवर वर्ट हो और दूसरा मॉस हो, तो मॉस ट्रू Brayophyta है, पर ये जो लीवर वर्ट है इसमें इसकी भी प्रॉपर्टी मिलती है और इसकी भी प्रॉपर्टी कुछ मिलती है, मतलब ये थैलाइड बॉडी होती है, मतलब ये ट्रू मॉस और थैलोफाइटा के बीच कनेक्टिंग लिंक का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि इनकी बॉडी थैलाइड होती है। एग्जांपल के लिए Marchantia is the best example of liverwort. इससे एग्जांपल पूछे जाते हैं कि, अ, हेपेटिकोप्सिडा लीवर वर्ट का एग्जांपल, तो मार्केंसिया आप याद रखेंगे, Riccia Marchantia. The thallus dorsiventral and closely appressed to the substrate. इसमें क्या होता है कि इसका जो थैलस होता है वो बिल्कुल किसी सबस्ट्रेट से बिल्कुल चिपका हुआ रहता है और डॉर्सी वेंट्रल मतलब इसका जो पृष्ठीय भाग है, इसका जो पीछे वाला भाग है वो पूरी तरीके से किसी न किसी बेस से चिपका रहता है, ठीक है। अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखेंगे आगे, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं लेकिन फ्रेगमेंटेशन के द्वारा, और कभी-कभी स्पोर फॉर्मेशन भी होते हैं। तो स्पोर फॉर्मेशन जो होता है उससे भी होता है इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, पर स्पोर फॉर्मेशन जिस स्पेशलाइज स्ट्रक्चर में वो बनते हैं उनको जेमा कहते हैं या जेमा कहते हैं, ठीक है। जेमा क्या होता है? जिस जगह पे स्पोर बनते हैं। दरअसल उस प्लांट बॉडी का एक ग्रीन कलर का मल्टीसेलुलर एसेक्सुअल बड होता है जो उसी प्लांट से डेवलप हुआ है, उसको हम लोग जेमा कप कहते हैं, ठीक है। मतलब अगर ये प्लांट है तो यहीं पे ग्रीन कलर का बड डेवलप हुआ आया है, इसको हम लोग ने जेमा नाम दे दिया है, ठीक है। तो ग्रे, आ, जेमा आर द ग्रीन, ये क्वेश्चन आएगा what are, what about gemmule, what about gemma, gemma क्या है, तो ये लाइन याद रख लेना, gemma are green multicellular asexual bud which develop in small, हाँ, रेसिपेक्ट, रेसिपेक्टल्स, कॉल्ड जेमा कप, ठीक है। जिस जगह पे वो सेट होता है वो ग्रीन कलर का बड जेमा, उसको जेमा कप कहते हैं। द जेमा बिकम डिटैच्ड, ये जेमा जो है, जैसे ये जेमा बना हुआ है तो ये जेमा जब अभी तो नरिशमेंट यहाँ से ले रहा है, जब ये एबल टू सर्वाइव ये यहाँ से डिटैच हो जाएगा और फिर से एक नया ब्रायोफाइटन बॉडी बनाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा आप लोग कि, अ, asexual which develop in the small receptor multicellular gemma become detached from the parent body Germinate to form new individual. New individual मतलब न्यू ब्रायोफिटिक बॉडी बनाएंगे तब, और तब तक डिटैच नहीं होगा जब तक उसको नरिशमेंट के लिए खुद के लायक नहीं हो जाएगा, एबल नहीं हो जाएगा। लेकिन इसमें एक चीज़ और नोटिस की गई कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और मेल फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो है प्रोड्यूस आइदर सेम और डिफरेंट थैली। कभी कभी ऐसा होता है कि एक ही थैलस पे मेल वाला पार्ट भी रहता है, फीमेल वाला, और कभी कभी क्या होता है कि मेल वाला अलग होता है और फीमेल वाले पोर्शन अलग होते हैं, ठीक है। तो होमोथैलिक हेटेरोथैलिक दोनों कंडीशन है इसमें। द स्पोरोफाइट, अब चूंकि इसकी जो स्टेज है स्पोरोफाइट बहुत कम समय के लिए होती है, जब जब भी ये स्पोरोफिटिक स्टेज में जाएगा इसमें एक स्ट्रक्चर दिखाई देगी, फूट, सीटा और capsule. The body in the sporophytic stage differentiated into foot, seta, capsule. और आपको मैं बता दूं स्टूडेंट कि जो स्पोर है, स्पोर प्रोड्यूस इन कैप्सूल, ये कैप्सूल वाला जो स्ट्रक्चर है इसी में स्पोर प्रोड्यूस होते हैं, जर्मिनेट होते हैं, ठीक है। जर ये ये जो कैप्सूल वाला स्ट्रक्चर है, मान लीजिए ये, मान लीजिए ये फूट हो गया, जड़ वाला पोर्शन हो गया, राइजॉइड वाइजॉइड, ये सीटा हो गया, और टॉप पार्ट में जो कैप्सूल है इसी के अंदर ढेर सारे स्पोर बना करते हैं। तो ये चीज़ समझना, ठीक है। तो spore produce within the capsule, spore जो है वो कहाँ पे, कैप्सूल के अंदर प्रोड्यूस होता है। एंड जर्मिनेट टू फॉर्म, और क्या जर्मिनेट करेंगे, क्या फॉर्म करेंगे, free living gametophyte, and germinate to form free living gametophyte, वो गैमेटोफाइट बनाएंगे, ठीक है। फ्री लिविंग मतलब वो गैमेटोफाइट इसका फ्री लिविंग है, मतलब किसी पे बेस्ड नहीं है, ठीक है। जबकि स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पे बेस्ड है क्योंकि उसको न्यूट्रिएंट लेना है। अब यहाँ पे मॉस का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, मान लीजिए ब्रायोफिटन बॉडी है, ये पत्ती जैसा स्ट्रक्चर देख रहे हैं, तो जहाँ पे भी ये बर्ड निकल रहे हैं that is called gemma cup. ये जेमा कप खुद डिसोसिएट होकर के यहाँ से अलग होकर वापस ऐसी बॉडी बनाएंगे, छोटे छोटे हेयरी स्ट्रक्चर राइजॉइड, ये वाटर एब्जॉर्ब करने के लिए, और ठीक है ये इसका जेमा कप है। और यहाँ पे देख लें ये स्ट्रक्चर आर्कीगोनियोफोर, आर्कीगोनियोफोर और यहाँ एंथ्रीडियोफोर। चूंकि ये आर्कीगोनिया और एंथ्रीडिया, एंथ्रीडिया बोले तो ये मेल वाला प्लांट है, ये मतलब इस थैलस में मेल वाले हैं और इस थैलस में फीमेल वाला स्ट्रक्चर है। तो आर्कीगोनियोफोर में आर्कीगोनियम होगा कहीं ना कहीं, यहाँ पे फीमेल एग प्रोड्यूस होगा और यहाँ पे एंथ्रीडिया जो एंथ्रोजॉइड है वो प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो ये मार्केंशिया का स्ट्रक्चर है, ये फीमेल वाला है एंथ्रीडियोफोर। एक सेकंड यहाँ पे देख लीजिएगा कि यहाँ पर Marchantia of the male thallus, मार्के ये मेल थैलस है, ठीक है, और यहाँ पे ये फीमेल थैलस है, इसको ध्यान में रखना। तो दोनों मॉस हैं, ठीक है, और ये अपना अपना गैमेट प्रोड्यूस करेंगे, बाद में फर्टिलाइजेशन होगा, तो वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की इवेंट में आप देख पाएंगे, ठीक है। इसमें इस स्ट्रक्चर की और भी उसमें कुछ बातें हैं जो हम यहाँ पर देखते हैं। जैसे मतलब मान लीजिए ये बॉडी बना कैसे, तो इसके बॉडी बनने के लिए एक बात ये हो जाती है कि इसमें जो गैमेटोफाइट होता है, गैमेटोफिटिक स्टेज तो हमेशा ही रहती है। Gametophyte of the moss consist of two stage. First stage is called protonema, Which develop directly from the spore in the creeping, creaming frequently filamentous stage. The second stage was the leafy stage which developed from the secondary protonema as a lateral bud having upright the slender asc bearing a spiral arranged leaf. अब इस चीज को समझिए बेटा, क्या कह रहा है ये, कह रहा है कि दरअसल ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है वो बनी कैसे, तो ये एक इनिशियल स्पोर से बनते हो, ठीक है। तो जो इनिशियल स्पोर होता है ये स्पोर से, मतलब इनकी बॉडी दो स्टेज में बनी हुई है और वो शुरुआत किससे होती है, स्पोर। सपोज ये स्पोर है, बाद में ये स्पोर थोड़ा सा इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाएगा तो थोड़ा सा साइज इनलार्ज होगा, शेप इनलार्ज होगा, एक फिलामेंटस स्ट्रक्चर बनाएगा। इस स्ट्रक्चर को हमने कहा प्रोटोनीमा, ठीक है। या तो प्रोटोनीमा से डायरेक्ट वो बॉडी बन जाए, कभी-कभी क्या होता है इस प्रोटोनीमा से थोड़ा सा और भी प्रोटोनीमा, ऐसा सेकेंडरी टर्शियरी प्रोटोनीमा बनते हैं एंड फाइनली वो एक लीफी स्टेज, ये वाला स्ट्रक्चर जो देख रहे हो, ये वाला इस तरीके का स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो इस समय कहाँ आ गया, लीफी स्टेज में आ गया, ठीक है। तो सेकेंडरी लीफी स्टेज जो है वो सेकेंडरी प्रोटोनीमा से होगा, लेकिन प्राइमरी प्रोटोनीमा जो बना है वो स्पोर से बनेगा, यानी स्पोर फिर प्राइमरी प्रोटोनीमा या protonema, then secondary protonema, then leafy stage में आएगा। ये इसके डेवलपमेंट का प्रोसेस है, ठीक है। बाद में वो थोड़ा सा स्पाइरली अरेंज हो जाएंगे किसी बेस से, ठीक है। इनमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो देखने को मिलता है वो फ्रेगमेंटेशन और बडिंग के द्वारा मिलता है और सेकेंडरी प्रोटोनीमा के द्वारा भी देखने को मिलता है। लेकिन जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो सेक्स ऑर्गन्स एंथ्रीडिया, आर्किगोनिया, ये मेल और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है जिनके अंदर जो ये एंथ्रीडिया आर्किगोनिया वाला जो स्ट्रक्चर है ये उस लीफ के शूट पे, उस लीफ के जो टॉप वाला पार्ट है, जो शूट वाला पार्ट है, वहाँ पर उसके अपेक्स पे, उसके टॉप पार्ट पे लीफ के वहाँ पे ये प्रोड्यूस होते हैं, जैसे आपने देखा एंथ्रीडियोफोर, आर्किगोनियोफोर, ठीक है। Sporophyte in moss are the more develop, sporophyte moss का जो स्पोरोफाइट है वो ज़्यादा डेवलप्ड है, ठीक है, and consist of foot seta capsule. Sporophyte in mosses, moss वाले प्लांट में जो स्पोरोफाइट होता है वो काफ़ी डेवलप भी होता है, उसमें फूड सीटा कैप्सूल भी देखने को मिलते हैं। कॉमन एग्जाम्पल मॉस की अगर बात करें तो फ्यूनेरिया, पॉलीट्राइकम, स्फेग्नम, ये ट्रू मॉस हैं, ये एक्चुअल मॉस हैं, इनका एग्जाम्पल याद रखना। रियल मॉस कौन है, फ्यूनेरिया, पॉलीट्राइकम, स्फेग्नम, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लेना, किसी कंफ्यूजन के लिए आप ग्रुप में विजिट करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग बात करते हैं कि जो हमारा सेकंड ग्रुप है pteridophyta, तो इस डायग्राम को ध्यान से देखिए। इसमें ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये इसका मेन एक्सिस है, छोटे-छोटे राइजॉइड्स हैं, ये लीव्स हैं और ये सीटा वाला पार्ट है, ये कैप्सूल है, इसी में सारे स्पोर भरे रहते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक का जो स्ट्रक्चर है इसमें जो सेल है वो हैप्लॉइड है, यानी गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर है। लेकिन इस लीव्स के बाद से सीटा का बनना, कैप्सूल का बनना, ये स्पोरोफिटिक स्टेज है, यानी ये टू एन स्टेज है, ठीक है, टू एन स्टेज है। अब समझते हैं ये किस टाइप का प्लांट है। तो टेरिडोफाइट की प्रॉपर्टी में कि ये सीड तो नहीं होते, सीड तो पहले बता गया इसमें सीड नहीं होते, सीडलेस वैस्कुलर प्लांट है that have the sporophytic plant body and inconspicuous gametophyte. मतलब इसमें स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी ज़्यादातर देखने को मिल रही है, पर इसमें स्पोरोफिटिक जो है वो गैमेटोफिटिक पे भी से संबंधित है, अलग नहीं, इसको हम सेपरेट नहीं कर सकते। मतलब, मतलब अगर मुझे इसको रिप्रेजेंट करना हो तो इसको एन और टू एन लगभग बराबर जाने वाले हैं, ठीक है। Sporophytic plant body is differentiate, इसमें जो स्पोरोफिटिक प्लांट होता है differentiated into true stem, root, ठीक है, ये रूट में, स्टेम में, और एक स्पेशलाइज स्ट्रक्चर इसका ये हो जाता है रूट स्टेम के साथ साथ इसमें राइजॉइड देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? राइजॉइड देखने को मिलता है। तो sporophytic body is differentiated into, लेकिन अभी उधर क्या था, उसकी गैमेटोफिटिक बॉडी रूट स्टेम में और डिफरेंशिएट हो रही राइजॉइड्स में, लेकिन यहाँ स्पोरोफिटिक स्टेज में, मतलब ये वो एन वाला प्लांट है तो ये टू एन प्लांट है, यानी स्पोरोफिटिक प्लांट है, यानी एन इसका डोमिनेंट है ओवर द गैमेटोफिटिक स्टेज, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। आगे बढ़ते हैं, चलिए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, हम लोग देखते हैं कि इसमें जो भी आगे का पॉइंट क्या है। तो रूट पे था, ठीक है, और स्टेम पे था, और साथ साथ लीव्स, ठीक है, ये चीज़ें, तीन चीज़ें उसमें दिखाई दे रही हैं क्योंकि आपने देखा उसमें लीव्स बने हुए थे। अच्छा, एक पॉइंट और कि जो vascular tissue are present but vessels are absent, ये क्या पॉइंट है कि इसमें वैस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं, वैस्कुलर टिश्यू हैं इसमें, मतलब कि, अ, इसमें अभी तक Brayophyta, थैलो, pteridophyta, Brayophyta में और थैलोफाइटा में आपको वैस्कुलर टिश्यू एब्सेंट थे, पर यहाँ पे जाइलम फ्लोएम है, लेकिन जाइलम में एक सेल होता है जिसका नाम है वीजल, वो नहीं होता। फ्लोएम में एक सेल होता है जिसका नाम, अ, कंपेनियन सेल, कंपेनियन सेल ये फ्लोएम में होता है, और कंपेनियन सेल, ये जो companion cell and sieve tube are absent, ये सीव ट्यूब जो होता है, ये दो चीज़ें एब्सेंट हैं। कहने का मतलब वैस्कुलर टिश्यू है पर पूरी तरीके से डेवलप नहीं है, वो सारे सेल जो है जाइलम फ्लोएम के वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है। इसमें कुछ ही सेल अवेलेबल हैं, जैसे कौन नहीं अवेलेबल है तो वीजल्स नहीं, और कंपेन, जाइलम का वीजल और कंपेनियन सीव ट्यूब फ्लोएम का। स्पोरोफिट, स्पोरोफाइट बियर स्पोरेंजिया, स्पोरोफाइट जो है वो स्पोरेंजिया बियर करता है that the, uh, subtend by the leaf like appendage called sporophyll. जो स्पोरोफिटिक स्टेज में इसमें एक स्पोरेंजिया बियर करने वाला स्ट्रक्चर होता है, वो लीफ जैसा स्ट्रक्चर होता है, इसको हम लोग स्पोरोफिल बोलते हैं। खास करके सिलेजिनेला, जिसको संजीवनी बोलते हैं, सिलेजिनेला प्लांट में compact the structure called strobili और कोन इस फॉर्म। सिलेजिनेला जैसे प्लांट में एक तो और भी स्पेशलाइज स्ट्रक्चर बनता है जिसको हम लोग स्ट्रोबिली कहते हैं, स्ट्रोबिली, ठीक है, स्ट्रोबिली क्या है? तो स्ट्रोबिली भी वही है जिसके अंदर स्पोरोफिल्स पाए जाते हैं। स्पोरोफिल्स में स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया में स्पोर भरे रहते हैं। Sporangia produce spore, spore produce करता है बाय द मियोसिस। ये चीज़ याद रखना कि जो भी टेरिडोफाइट्स हैं इसमें स्पोरेंजिया में जो स्पोर मियोसिस के जरिए प्रोड्यूस होते हैं और in spore mother cell, spore mother cell में, ठीक है। Spores germinate to produce the multicellular thalloid, और वही स्पोर जब जो स्पोरेंजिया में है मियोसिस होने के बाद वो हैप्लॉइड हो जाते हैं, फिर वही स्पोर डेवलप करते हैं, क्या बनाते हैं, एक मल्टीसेलुलर थैलाइड स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसका नाम है प्रोथैलस, ठीक है। तो प्रोथैलस, व्हाट अबाउट प्रोथैलस? तो टेरिडोफिटिक बॉडी में स्पोरेंजिया के अंदर जो है स्पोर मदर सेल में मियोसिस होती है जिससे हैप्लॉइड स्पोर बनते हैं जो कि जर्मिनेट होकर मल्टीसेलुलर थैलाइड स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसका नाम है प्रोथैलस। आगे बढ़ते हैं student, gametophyte bear the male and female sex organs. Gametophyte में भी मेल फीमेल सेक्स ऑर्गन्स, वही नाम है एंथ्रीडिया आर्किगोनिया, ठीक है। लेकिन इनको भी चाहिए क्या, water are must required for the fertilization. Fertilization के लिए इनको भी वाटर चाहिए होता है, ठीक है, इसलिए इनका भी रीजन क्या हो जाएगा, मॉइस्ट रीजन में ही होंगे। आगे बढ़ते हैं कि मोस्ट ऑफ द टेरिडोफाइट, ज़्यादातर जो टेरिडोफाइट हैं produce spore of similar kind. बहुत ज़्यादातर जो हमारे स्पोर्स हैं देखने को मिलता है कि टेरिडोफाइट बॉडी में ज़्यादातर स्पोर वो एक जैसा स्ट्रक्चर वाले मिलते हैं, जैसे सिलेजिनेला में, साल्विया में, ठीक है। तो सिमिलर का यहाँ पे होमोस्पोर, उनको क्या बोलेंगे, होमोस, मतलब जब स्पोर का जो स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है तो हमको होमोस्पोर बोलते हैं। लेकिन सिलेजिनेला में या साल्विनिया में जो स्पोर होते हैं वो डिफरेंट टाइप के होते हैं, मतलब कोई मोसाइल होगा तो कोई नॉन मोसाइल होगा, या उनका स्ट्रक्चर कोई बड़ा होगा कोई छोटा होगा, इस तरीके से। तो दूसरे टाइप के स्पोर होते हैं, इनको हेट्रोस्पोर बोलते हैं, ठीक है। हेट्रोस्पोर का मतलब क्या है कि लार्जर कॉल्ड मेगास्पोर, इसमें एक बड़ा होगा तो एक छोटा होगा, तो उसमें जो बड़ा वाला है उसको हम लोग मेगास्पोर बोलते हैं जो कि फीमेल गैमेटोफाइट प्रोड्यूस करता है, और जो छोटा वाला है वो उसको हम माइक्रोस्पोर बोलते हैं जो कि मेल गैमेट प्रोड्यूस करता है, ठीक है, या मेल गैमेट होता है। तो इस तरीके से मतलब एक बड़ा छोटा ऑड इवन हो जाता है। आगे बढ़ते हैं कि जितने भी टेरिडोफाइट प्लांट हैं उनको चार ग्रुप में बांटा गया है। एक साइलोप्सीडा जिसमें साइलोटम आता है, एक स्फेनोप्सीडा जिसमें इक्विसीटम आती है, एक लाइकोप्सीडा जिसमें लाइकोपोडियम और सेलाजिनेला आता है, और एक फेलिकोप्सीडा जिसमें टेरिस और एडियंटम ये वाले प्लांट आते हैं। तो चार क्लास बनाए गए हैं मेजर, उनके एग्जाम्पल याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो आपको इस टॉपिक में पढ़ना क्या है, आ, आ, इस टॉपिक में पढ़ना है ये एग्जाम्पल जो हैं वो कहाँ से बिलोंग करने हैं, होमोस्पोरस हेटेरोस्पोरस का मतलब क्या है, प्रोथैलस क्या होते हैं, ठीक है, और स्पोरोफिल्स क्या होते हैं, ठीक है। तो इस स्ट्रोबिली क्या होती है, ये छोटे छोटे वर्ड, और इसमें जाइलम में कौन से वाले कंटेंट एब्सेंट है, फ्लोएम में कौन से वाले कंटेंट एब्सेंट है, these all about pteridophyta. ये स्पोरोफिटिक प्लांट है जबकि Brayophyta गैमेटोफिटिक प्लांट है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस टॉपिक को बाइंड करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे gymnosperm as well as angiosperm की। तो नोट्स बनाइए, रिवीजन करिए, किसी कंफ्यूजन के लिए अपने ग्रुप में विजिट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।